Hello friends, welcome to golden career. आपके लिए एक नई वैकेंसी लेकर आए हैं, ministry of MSME and government of India की तरफ से निकली है। ये वैकेंसी पहले भी निकली थी, हमने ग्रुप में अपडेट किया था या I think YouTube की पोस्ट जो है उसमें डाला था, लेकिन इसकी जो लास्ट डेट थी अप्लाई करने की वो 15 अगस्त थी, अभी वो एक्सटेंड हो गई है 15 सितंबर तक। देखिए वैकेंसीज निकलती हैं, अगर आपको पैसे की बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है तो उसमें अप्लाई ज़रूर किया करिए। जहाँ पर वैकेंसीज बहुत कम होती हैं वहाँ पर सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। ये रिक्रूटमेंट है, सैलरी पचास हज़ार से ज़्यादा होगी। इसमें टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट सबके लिए है, जिनके जिनके पास एक्सपीरियंस है उनके लिए भी इसमें जॉब्स हैं और जिनके पास नहीं है उनके लिए भी जॉब्स हैं। तो कम्प्लीटली GOVERNMENT JOB है। इसमें जो पेमेंट होता है वो सेवन्थ पे कमीशन के अंडर में आता है, जो सैलरी आती है। कोई एडहॉक या फिर कॉन्ट्रैक्ट वाली जॉब नहीं है जिसमें फिक्स पे होता है, अलाउंसेस भी हैं एंड बाकी चीज़ें जो एक GOVERNMENT JOB में होती हैं वो फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल हैं। अब हम देखते हैं इसका सर्कुलर। आ, ये वेबसाइट है coir board, C O I R B O A R D dot G O V dot in. यहाँ पर इसका आपको NOTIFICATION मिल जाएगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपके लिए वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। कॉयर बोर्ड जो है वो आता है ministry of micro small and medium enterprises MSME के अंतर्गत, जो कि GOVERNMENT OF INDIA की एक सब्सिडरी है। ठीक है, रेगुलर बेसिस पर जॉब है, देखिए यहाँ पर हाईलाइट किया गया है। और ये जॉब है सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर्स। बेसिकली ये जॉब आप पढ़ लीजिएगा NOTIFICATION में या वीडियो को पॉज करके देख लीजिए। जो मेन है वो मैंने आपको हाईलाइट कर रखा है। यहाँ पर आपको चाहिए फर्स्ट और सेकंड क्लास ग्रेजुएट, जो कि असिस्टेंट की पोस्ट है, and showroom manager grade three. इसमें आपको चाहिए degree of a recognise university और equivalent with two year experience in marketing of consumer products. अगर आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है मार्केटिंग में तो भी आप इस जॉब में अप्लाई कर सकते हैं। किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में नहीं, कहीं प्राइवेट में भी एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड जो यहाँ पर पे स्केल होगा वो इन लेवल सिक्स होगा, जो कि सीपीसी की है, सेंट्रल पे कमीशन की, पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक जाती है। ये फर्स्ट बेसिक होती है और ये आपके बेसिक का एंड होता है, मतलब मैक्स सैलरी आपकी बेसिक पे, उस पर जो H R A D A मिलता है वो अलग से होता है। ठीक है, यहाँ पर मैक्सिमम एज जो है वो थर्टी फाइव ईयर्स की है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। एंड यहाँ पर ट्वेंटी एट ईयर्स की है। फिर आता है आपका अपर डिवीजन क्लर्क। इसमें क्या चाहिए, degree in any discipline from recognise university, one year experience of knowledge in computer application. Computer में नॉलेज का एक साल का आपको एक्सपीरियंस चाहिए। इसी तरह से आपके जूनियर स्टेनोग्राफर हैं, मैकेनिकल ग्रेड टू की है, हिंदी टाइपिस्ट की वैकेंसी है, लोअर डिवीजन क्लर्क की है, सेल्समैन की है, जिसमें आपको ट्वेल्थ ट्वेल्थ चाहिए यहाँ पर लोअर डिवीजन क्लर्क में, सेल्समैन में, ट्रेनिंग असिस्टेंट में। और जो मशीन ऑपरेटर है उसमें आईटीआई अगर आपके पास है तो आप वहाँ पर इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दिया गया है candidates must have attained the minimum age of 18 years on the closing date of application I पंद्रह आठ दो हज़ार इक्कीस। पंद्रह अगस्त जो है लास्ट डेट थी, लेकिन यहाँ पर देखिए इसका फिर से एक लेटर आया है, शुद्धि पत्र आया है, जहां पर लिखा गया है कि ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि पंद्रह नौ कर दी गई है और शुल्क भुगतान के लिए, फ़ी पेमेंट के लिए बीस सितंबर कर दी गई है। तो बहुत टाइम है, आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है पोस्टिंग कहाँ होगी। देखिए पोस्टिंग इनमें से किसी जगह होगी, कर्नाटका हो गया, केरला हो गया, उत्तर प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका अगेन, असम, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल।
एंड आंध्र प्रदेश, ठीक है, ये सारे यहाँ पर बोर्ड्स हैं जो दिए गए हैं। लेकिन यहाँ पर आपकी पहली पोस्टिंग होगी, एक बार आप पॉज करके या NOTIFICATION में देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्लियरली मेंशन है कि आप जो है candidates under the board are liable to be transfer to anywhere in India at any time. आपका ट्रांसफर कभी भी कहीं भी पैन इंडिया हो सकता है और आप डेफिनेटली ट्रांसफर के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं एक बार अगर आपकी जॉब लग जाती है उसके बाद। इसके बाद अगर हम इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो ये है जो कि आपका शाम को छः बजे तक आप पंद्रह नौ कर लीजिए इस डेट को, पंद्रह सितंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। फ़ीस की बात करें तो कोई फ़ीस नहीं है S C, S T, P W D और वुमेन कैंडिडेट्स के लिए। देखिए no fees payable for S C, S T, P W D, ex serviceman के लिए भी कोई नहीं है, फीमेल्स के लिए भी कोई फीस नहीं है। बाकी पाँच सौ रुपये, चार सौ रुपये और तीन सौ रुपये है। पोस्ट नंबर वन एंड टू के लिए पाँच सौ रुपये, तीन से पाँच के लिए चार सौ रुपये और छः से तेरह नंबर की जो पोस्ट हैं उनके लिए तीन सौ रुपये है। बेसिकली आप में से मैक्सिमम लोग GRADUATE या फिर ट्वेल्थ होंगे, तो यहाँ पर फोर हंड्रेड और थ्री हंड्रेड रुपीज़ का फ़ी पेमेंट आपके लिए करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको जो अप्लाई करने का लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, NOTIFICATION का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्या सिलेबस इसका, अच्छा मोड ऑफ सिलेक्शन क्या होने वाला है ये भी हम आपको बता देते हैं। अगर आप किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में या कहीं वर्क कर रहे हैं तो उसके लिए आपको वहाँ से एनओसी लेना होगा, विजिलेंस का क्लियरेंस सर्टिफिकेट चाहिए होगा और जो आपकी एनुअल परफॉर्मेंस अप्रेजल होता है लास्ट पाँच साल का वो भी चाहिए होगा नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट के साथ। अगर देखिए यहाँ पे ये भी लेकिन लिखा हुआ है, however in the event of difficulty in getting NOC from their parent department they may submit an undertaking at the time of interview certificate verification that they will not claim any service transfer benefit protection of pay in case of their selection. कि मतलब अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आप कोई भी बेसिकली पुरानी जॉब के बेस पे कोई भी बेनिफिट क्लेम नहीं करोगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको वहाँ पर लिखनी होगी। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या होना है। देखिए यहाँ पर रिटन टेस्ट होना है एंड उसके बाद इंटरव्यू होना है। क्या सिलेबस है उसका ये फ़िलहाल यहाँ पर नहीं मेंशन है एंड इंटरव्यू में क्या है, कितने मार्क्स का वेटेज है ये भी मेंशन नहीं है। आने वाले टाइम में मे बी ये मेंशन करेंगे वहाँ पर, तभी पता चल पाएगा कि जो है वहाँ पर आप क्या सिलेबस क्या क्या रहने वाला है। लेकिन मोटे मोटे तौर पर देखें तो current affairs, maths and reasoning, English यही सिलेबस रहता है। एंड अगर कोई स्पेशलाइज्ड पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके एक्सपीरियंस से रिलेटेड या उस सब्जेक्ट से रिलेटेड जो है वो वहाँ पर मैटर रहने वाला है। तो maths, reasoning, English and current affairs इनकी आप पढ़ाई करिए एंड पोस्ट के लिए अप्लाई कर दीजिए। अच्छी पोस्ट है, सेंट्रल गवर्नमेंट की है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, कोई प्राइवेट होने का डर नहीं है। रही बात वैकेंसीज बहुत कम है, तो यार वैकेंसीज कम ज़्यादा से कुछ नहीं होता है, हर जगह अप्लाई करते रहिए। आप कलेक्टिवली देख लीजिए तो बहुत सी वैकेंसीज हो जाएंगी। तो धीरे धीरे अगर आप अप्लाई करेंगे, मेहनत करेंगे, कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो को अपने और भी दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। Thank you.